नमस्कार, आज हम बारहवीं कक्षा के इतिहास का इलेवेंथ ग्यारहवां अध्याय करने जा रहे हैं, जिसका नाम है संविधान का निर्माण। इसके हम सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करेंगे और उनके साथ साथ हम प्रयास करेंगे थोड़ा बहुत इलेबोरेट कर दें, ताकि अगर कोई दो नंबर का या तीन नंबर का सवाल आता है उसको भी आप आसानी से कर पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं संविधान का निर्माण। सबसे पहला ही सवाल है कि संविधान कब बना, भारत का संविधान कब बना? तो ये देखिए, आपको दो तारीख मिलेंगी। सबसे पहला है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में हमारा संविधान बन करके लागू नहीं हुआ था, बन चुका था, कंप्लीट हो गया था। संविधान सभा ने अपना समस्त कार्य खत्म कर दिया था। लेकिन ये जो संविधान है लागू हुआ 26 जनवरी 1950 को। पिछले वाले अध्याय में हमने पढ़ा था कि ऐसा क्या कारण था कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में ये बन करके तैयार हो गया था, लेकिन लागू किया 26 जनवरी 1950 को। 26 तारीख को हम रिपब्लिक डे मनाते हैं, गणतंत्र दिवस मनाते हैं। मैंने आपको बताया था कि लाहौर के कांग्रेस के अधिवेशन में दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में पंडित जवाहरलाल नेहरू, जो हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने ये कहा था कि हम आने वाली 26 जनवरी को, यानी कि 26 जनवरी 1930 को, उन्नीस सौ उनतीस में सेशन हुआ था दिसंबर में, और ये कहा गया था कि 26 जनवरी 1930 को हम लोग पूर्ण स्वराज दिवस मनाएंगे। और उस दिन कांग्रेस ने, पार्टी ने पूर्ण स्वराज दिवस मनाया था। तो उस दिन को सम्मान देने के लिए हमारा संविधान जो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में बन करके तैयार हो गया था, उसको लागू किया गया 26 जनवरी 1950 में। दूसरा सवाल है, भारत का संविधान किसके द्वारा बनाया गया, यानी कि ये जो निर्माण कार्य किया गया संविधान का, ये किसके द्वारा किया गया? तो निर्माण जो किया गया संविधान को, जो लिखा गया, सब विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र का जो संविधान लिखा गया वो संविधान सभा के द्वारा लिखा गया। अगला सवाल है कि संविधान सभा की स्थापना कब हुई? देखिए, तो ये स्थापना हुई थी 1946 में, और 1946 में ही एक रॉयल इंडियन नेवी का विद्रोह हुआ था। ये एक अलग से सवाल है कि ये रॉयल इंडियन नेवी का विद्रोह कब हुआ था, 1946 में, और संविधान सभा की स्थापना भी 1946 में हुई थी। अगला सवाल है, संविधान की प्रारूप समिति का गठन कब हुआ? देखिए, एक तो संविधान सभा था थी और संविधान सभा में बहुत सारी समितियां बनाई गई थी। प्रारूप समिति का कार्य था कि सारे के सारे संविधान को लिखित रूप में संगठित करके पेश करे, जिस प्रारूप समिति के अध्यक्ष जो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। तो प्रारूप समिति का जो गठन हुआ था वो 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था। और ये सवाल है कि संविधान को बनाने में कितना समय लगा, तो अनुमानतः औसत तीन वर्ष लगे थे, लेकिन एग्जैक्ट जो टाइम है वो है दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन। ये सवाल अक्सर आ जाता है, आपको मालूम होना चाहिए कि संविधान सभा को बनने में दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन लगे थे। अगला ही सवाल है कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे?
इसका जवाब भी मैंने पहले आप लोगों को दे दिया था कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। उसके बाद है कि आधुनिक मनु एवं भारतीय संविधान के पिता किनको कहा जाता है? ये भी श्रेय डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को जाता है, जिन्होंने विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान बना करके हमें प्रस्तुत किया, जिसके द्वारा हमारे देश को चलाया जाता है, कानून व्यवस्था को बनाया जाता है। संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति थे जिन्होंने संविधान सभा में अपने कर्तव्य का पूर्णतः निर्वहन किया और संवैधानिक सलाहकार के रूप में मनोनीत किए गए, जिनका नाम था बी एन राव। ये कुछ नाम हैं जो आपको मालूम होने चाहिए। उसके बाद है अगला सवाल कि संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कब और कहां बुलाया गया? तो ये अधिवेशन बुलाया गया था नई दिल्ली में 1946 में। तो 1946 में कई कार्य हुए थे। ये वाला कार्य हुआ था कि संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन 1946 में नई दिल्ली में बुलाया गया था। अगला सवाल है, जो संविधान सभा थी, जो उसके सदस्य थे, उसमें सबसे प्रभावशाली राजनीतिक दल कौन सा था? तो उसमें कांग्रेस था। करीबन बयासी प्रतिशत लोग कांग्रेस पार्टी से थे। उसके बाद जो कुल संख्या थी संविधान सभा के सदस्यों की, वो थी तीन सौ नवासी। देखिए तीन सौ नवासी थी। उसके बाद जब भारत का विभाजन हो गया था, भारत के विभाजन के बाद जो संविधान सभा के सदस्यों की संख्या रह गई थी वो रह गई थी 308। ठीक है, इसमें से करीबन 91, आप देखेंगे 308 यानी कि 89 वो हैं, 8 गए 90, 90 के करीब 89। आप माइनस करके देख सकते हैं, 389 में से 308 गए तो कितने वहां पर चले गए, 9 में से 8 गया 1 और 8। ठीक है, इसके अलावा भी कई कई पुस्तकों में 299 का आंकड़ा दिया हुआ है। ठीक है, तो दोनों का अब अपना जो हमारी बुक में दिया हुआ है हम उसको मानेंगे। वैसे आधारिक आधिकारिक तौर पर 299 माना जाता है कि भारत के विभाजन के पश्चात संविधान सभा के सदस्यों की संख्या इतनी रह गई थी। संविधान सभा के प्रथम अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? 9 दिसंबर 1946 को, 9 दिसंबर 1946 को सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था संविधान सभा का। लेकिन दो दिन के पश्चात ही 11 दिसंबर को, 11 दिसंबर 1946, 1946 में संविधान सभा के अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो हमारे देश के प्रथम राष्ट्रपति भी थे। उसके बाद ये देखिए, ये जरूरी है, आप दो, दोनों बातें आप जान लें यहाँ पर। प्रथम अस्थाई, अस्थाई कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। और भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। जो अगर सीधा अध्यक्ष आएगा तो हम डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही लिखेंगे, और अगर सच्चिदानंद सिन्हा के बारे में पूछा गया तो वहां पर जरूर आपको लिखा होगा अस्थाई अध्यक्ष कौन थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसमें कंफ्यूज मत होना। उसके बाद अगला सवाल है, संविधान सभा के कम्युनिस्ट सदस्य कौन थे?
सोमनाथ लाहिड़ी जो थे वो कम्युनिस्ट सदस्य थे और संविधान को बनाने में कितने सत्र लगे और कितने दिन लगे, कितनी बैठकों का आयोजन किया गया। तो देखिए 11 सत्र और एक सौ पैंसठ दिन लगे। और समय की हमने बात की थी, 2 साल 11 महीने 18 दिन लगे थे। तो इस तरह से आगे चलते हैं। संविधान में विषयों में कितनी सूचियां बनाई गई हैं। देखिए इसको शक्तियों का बंटवारा भी कहते हैं। आपने 10वीं कक्षा में पढ़ा होगा कि 3 सूचियां हैं, केंद्रीय सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। इन सूचियों में कुछ विषय होते हैं, जैसे केंद्रीय सूची में आज 97 विषय हैं जिसमें नेशनल इंपॉर्टेंस के सब्जेक्ट आते हैं, जैसे डिफेंस का है, बैंक का है, करेंसी का है। तो इन विषयों पर इन विषयों पर कानून बनाने का और निर्णय लेने का अधिकार केवल केंद्रीय सरकार को है। इसी तरह से जो हमारी राज्य सूची होती है जिसमें आज 66 और 67 के करीब विषय हैं और उन विषयों पर निर्णय लेने का अधिकार केवल राज्य सरकार को होता है। और समवर्ती सूची, समवर्ती सूची जो होती है उस पर दोनों सरकारों का अधिकार होता है। केंद्रीय सरकार भी कानून बना सकती है और राज्य सरकार भी कानून बना सकती है, लेकिन अगर दोनों सरकारों में किसी भी तरह का भी डिस्प्यूट होगा तो केंद्रीय सरकार को पावर है, शक्तियां हैं कि वो समवर्ती सूची के कानून भी बना सकती है। इस तरह से हम कह सकते हैं कि हमारे देश में केंद्रीय सरकार ज़्यादा प्रभावशाली है, ज़्यादा ताकतवर है। तो कितने विषयों की सूचियां हैं? 3 विषयों की, केंद्रीय, राज्य और समवर्ती। आगे चलते हैं। अगला सवाल है, संविधान सभा के सामने उद्देश्य प्रस्ताव किसने और कब पेश किया? देखिए उद्देश्य प्रस्ताव ये बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव को प्रस्तुत किया था और यह हुआ था 13 दिसंबर 1946 को। इसको जरूर कर लेना, ये one of the important question है इस चैप्टर का। आगे चलते हैं कि भारतीय सरकार अधिनियम कब पारित हुआ। पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं 1935 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, और इस एक्ट का संविधान के अंदर बहुत बड़ा रोल है क्योंकि बहुत सारे जो प्रोविजंस हैं, कानून हैं, जो रूल्स रेगुलेशंस हैं, वो 1935 के अधिनियम से लिया गया था जो ब्रिटिश सरकार ने बनाया था। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट कब पारित हुआ था? 1935 में, और उसी दौरान उत्तरदायी शासन की स्थापना हुई थी। और जब ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था 1935 में, तो चुनाव जो हुए थे, जो इन्होंने नियम बनाए थे, उनके आधार पर जो पहली बार चुनाव हुए थे वो 1937 में हुए थे। ठीक है, और हालांकि इस सरकार ने उन्नीस सौ उनतालीस में इस्तीफा दे दिया था, रेजिग्नेशन दे दिया था। तो कुछ बातें यहाँ पर फिर से रिपीट करते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, उसके बाद है उत्तरदायी शासन की स्थापना 1935 में, और 1935 के अनुसार जो चुनाव हुए थे 1937 में, और चुनाव के बाद जो इस्तीफा दिया था वो उन्नीस सौ उनतालीस में। दो दो साल का गैप है, 1935, 1937 और उन्नीस सौ उनतालीस।
उसके बाद है कि महात्मा गांधी राष्ट्रभाषा के रूप में किस भाषा को आदर्श मानते थे? हिंदुस्तानी भाषा, हिंदू और उर्दू के मेल से मिली हुई भाषा। ये भी सवाल आ जाता है कि हिंदुस्तानी भाषा किन दो भाषाओं का मेल है, तो आपको मालूम होना चाहिए हिंदी और उर्दू को जब मिला दिया जाता है, कुछ शब्द हिंदू से, हिंदी लैंग्वेज से, हिंदू नहीं हिंदी है यहाँ पर, हिंदी लैंग्वेज से लिए जाते हैं, हिंदी और उर्दू का जो मेल होता है उससे बनी हुई भाषा को हम हिंदुस्तानी भाषा कहते हैं। 1946 की जो अंतरिम सरकार बनी थी उसके अध्यक्ष कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। अगला सवाल है भारत कब आज़ाद हुआ? हम सब भारत देश के वासी हैं, हमें पता है कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आज़ाद हुआ था। इसी तरह यहाँ भी हमें मालूम होना चाहिए कि पाकिस्तान का विभाजन होकर जब पाकिस्तान का निर्माण हुआ था वो 14 अगस्त को, जिस तरह से हम 15 अगस्त को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं, पाकिस्तान भी 14 अगस्त को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है। तो अगला सवाल है पाकिस्तान कब स्वतंत्र हुआ या पाकिस्तान का निर्माण कब हुआ? बिल्कुल ठीक है, 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस मैंने अभी आपको बताया है। उसके बाद है भारतीय संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था? जैसे हमारे यहाँ संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था? दो अध्यक्ष मैंने बताए थे, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो अस्थायी अध्यक्ष थे और जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो स्थायी अध्यक्ष थे। लेकिन पाकिस्तान संविधान सभा का ये भी हमारी बुक में दिया हुआ है, हमें मालूम होना चाहिए। तो मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तानी संविधान सभा का अध्यक्ष था। एक बहुत ही बेहतरीन गाना है, हम सब ने सुना होगा कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी, ये गाना आप लोगों ने सुना होगा। तो ये सवाल आ जाता है कि ये किसने लिखा था? मोहम्मद इकबाल के द्वारा ये गाना लिखा गया था। मूल संविधान में कितनी धाराएं तथा उपधाराएं हैं, इसके बारे में बात करते हैं। ये देखिए, तीन सौ पिचानवे करीब धाराएं थी, 22 उसके भाग थे और 8 अनुसूचियां थी। ये मूल संविधान में था। अब जो है संशोधन होकर के बहुत सारी धाराएं हैं, बहुत सारी अनुसूचियां हैं, लेकिन जब मूल संविधान था उसमें तीन सौ पिचानवे धाराएं थी, 22 भाग थे, 8 अनुसूचियां थी। धाराओं का अलग सवाल आ सकता है, भाग का अलग आ सकता है, अनुसूचियों का अलग आ सकता है, आपको याद करना पड़ेगा। उसके बाद भारतीयों को अपना संविधान बनाने का अधिकार किस ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने दिया था? प्रधानमंत्री एटली, जो लेबर पार्टी से थे। आपको मालूम होना चाहिए द्वितीय विश्व युद्ध जो उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 के मध्य हुआ था, 1945 के बाद ब्रिटेन में सत्ता का परिवर्तन हुआ था। ब्रिटेन में दो पार्टी हैं, एक पार्टी है लेबर पार्टी, ठीक है, उस लेबर पार्टी ने इलेक्शन को जीता था, और कंजर्वेटिव और लेबर, लेबर पार्टी ने इलेक्शन को जीता था और लेबर पार्टी से प्रधानमंत्री बने थे एटली। और उस एटली सरकार ने आते ही, क्योंकि वो लेबर पार्टी से थे, वे कैपिटलिज्म में बिलीव नहीं करते थे, इसलिए उन्होंने डिसाइड किया कि भारत को आज़ाद करना पड़ेगा और उन्होंने डिसाइड किया कि भारत को अपना संविधान बनाने का अधिकार दिया जाना चाहिए। तो किस ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने अधिकार दिया? प्रधानमंत्री एटली, जो लेबर पार्टी से थे। उसके बाद हमारा अगला सवाल है जो कैबिनेट योजना, कैबिनेट योजना जो 1946 में आई थी, उसी ने योजना के अंतर्गत भारतीयों को अधिकार दिया गया था संविधान बनाने का। उसके बाद है भारत के अंतिम अंग्रेज वायसराय कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन। ये देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत सारी प्रतियोगिता प्रतियोगिताओं में पूछा जाता है, तो आपको मालूम होना चाहिए कि भारत के अंग्रेज वायसराय जो अंतिम थे वो कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री सबको मालूम है आपको, पंडित जवाहरलाल नेहरू। उसके बाद आते हैं कि प्रथम राष्ट्रपति कौन थे, ये भी हमने बता दिया था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, क्योंकि राजेंद्र प्रसाद ही थे जो संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे। ठीक है, ये सारे के सारे सवाल सवाल अगर आप लोग कर लेते हैं तो 100% अगर कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा इस अध्याय से तो आप इस स्थिति में होंगे कि वो आपको आता मिलेगा। यह अंतिम अध्याय था और जो इसके चैप्टर्स हैं जिन Objectivetype Questions हैं वो मैंने पहले अपलोड किए हुए हैं, आप यूट्यूब चैनल पर जाकर के उनको देख सकते हैं। ठीक है, अब आगे कुछ और प्रयास करेंगे अच्छा करने का। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस यहाँ पर ख़त्म होते हैं और और भी कुछ क्वेश्चंस तैयार किए जाएंगे जिनको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहते हैं। इसलिए मैं आपको सलाह देता हूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें। जब भी आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड कोई बात होगी उसका मैसेज आप तक आ जाएगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।